नमस्कार, मैं हूं अनुराधा और आप देख रहे हैं AanWorld News. भारत में कई नए सेक्टर के उभरने के साथ ही नई तरीके की रोबोटिक टेक्नोलॉजी और साथ ही नौकरियों के मौके भी बन रहे हैं। इसी बीच एक नया सेक्टर तेजी से उभर रहा है, वह है ड्रोन का। हालांकि ड्रोन का उड़ना अब सिर्फ एडवेंचर ही नहीं रहा, बल्कि यह एक इनकम का सोर्स भी बनता जा रहा है। ड्रोन उड़ाकर आप लाखों रुपए कमा सकते हैं। वहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया एक भारतीय राजनेता है जो नागरिक उड्डयन मंत्री के रूप में कार्यरत है। उन्होंने मंगलवार को कहा कि भारत को आने वाले सालों में लगभग एक लाख ड्रोन पायलट्स की जरूरत होगी। ऐसा इसलिए क्योंकि केंद्रीय मंत्रालय देश भर में ड्रोन सर्विस की स्वदेशी मांग को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में आने वाले सालों में हमें करीब एक लाख ड्रोन पायलट्स की ज़रूरत है, यानी कि युवाओं के पास नौकरी के ज़बरदस्त मौके हैं और आने वाले समय में इन फील्डों में कई नौकरियां प्राप्त करने का मौका भी मिलेगा। वहीं इसी को देखते हुए केंद्रीय मंत्री ने बयान दिया और कहा कि बारहवीं कक्षा पास करने वाले व्यक्ति ड्रोन पायलट के रूप में ट्रेनिंग ले सकते हैं। उन्होंने आगे कहा कि इसके लिए किसी कॉलेज की डिग्री की आवश्यकता नहीं होगी। आने वाले सालों में करीब एक लाख ड्रोन पायलट्स की ज़रूरत होगी। केंद्रीय मंत्री ने आगे कहा कि दो तीन महीने में ट्रेनिंग दी जाएगी। एक व्यक्ति लगभग तीस हजार रुपये के मासिक वेतन के साथ ही ड्रोन पायलट की नौकरी कर सकते हैं। 2030 तक भारत को ग्लोबल ड्रोन हब बनाने का टारगेट। दिल्ली में ड्रोन पर नीति आयोग के एक्सपीरियंस स्टूडियो को लॉन्च करते हुए सिंधिया ने कहा कि हमारा साल 2030 तक भारत का ग्लोबल ड्रोन हब बनाने का लक्ष्य है। हम विभिन्न इंडस्ट्रियल और डिफेंस रिलेटेड सेक्टर के रूप में ड्रोन के उपयोग को बढ़ावा दे रहे हैं। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चाहते हैं कि नई टेक्निक का विकास हो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नई तकनीक पहुंच सके। वहीं एविएशन मंत्री ने कहा कि हम ड्रोन सेवाओं को आसानी से सुलभ बनाने की दिशा में सक्रिय रूप से काम कर रहे हैं। भारत जल्द ही ड्रोन एविएशन का अपनाने वाला उद्योग की एक बड़ी संख्या को देगा।